दक्षिणी अमेरिका। दक्षिणी अमेरिका का अधिकांश विस्तार दक्षिणी गोलार्ध में है। यह विश्व का चौथा बड़ा महाद्वीप है। प्रशांत और अटलांटिक महासागर के बीच अवस्थित यह महाद्वीप पनामा जलसंधि द्वारा उत्तरी अमेरिका से मिला हुआ है। इस महाद्वीप के दक्षिणी भाग में टेरा डेल फ्यूगो नामक द्वीप है, जो मुख्य भूमि से मैगलन जलसंधि के द्वारा अलग होता है। इसका दक्षिणतम सिरा हार्न अंतरीप है। दक्षिणी अमेरिका दक्षिणी अमेरिकी देश ब्राजील की सीमा चिली और इक्वाडोर को छोड़कर शेष सभी दक्षिणी अमेरिकी देशों की सीमा से मिलती है। भूमध्य रेखा पर स्थित दक्षिणी अमेरिका के देश हैं इक्वाडोर, कोलंबिया एवं ब्राजील। दक्षिणी अमेरिका में पेरू बोलीविया सीमा पर विश्व की सबसे अधिक ऊंची नौकायन झील टिटिकाका तीन हज़ार आठ सौ ग्यारह मीटर ऊंचाई पर है। यह बोलीविया पठार पर स्थित है। दक्षिणी अमेरिका के ब्राजील में रहने वाली अमेजन बहने वाली अमेजन नदी विश्व में अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से प्रथम नदी है और इस महादेश की सबसे लंबी नदी है। यह नदी बेसिन ब्राजील के कुछ भागों, पेरू के कुछ भागों, बोलीविया, इक्वाडोर, कोलंबिया तथा वेनेजुएला के छोटे भाग से अपवाहित होती है। अमेजन बेसिन के लोगों का मुख्य आहार मेनियोक है, जिसे कसावा भी कहते हैं। यह आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है। यहाँ के कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले बड़े अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं, जिसकी छत तीव्र ढलान वाली होती है। अमेजन बेसिन का परजीवी पौधा ब्रोमिलायड एक विशेष प्रकार का पौधा है जो अपनी पत्तियों में जल को संचित रखता है। मेढक जैसे प्राणी इस जल के पॉकेट का उपयोग अंडा देने के लिए करते हैं। टूकन अमेजन बेसिन में पाए जाने वाला पक्षी है। वेनेजुएला में कैरो नदी ब्रैकेट में ओरिनोको नदी की सहायक पर स्थित एंजिल नामक झरना विश्व का सबसे ऊंचा झरना नौ नाइन सेवन नाइन मीटर है। यह गुयाना पठार में स्थित है। दक्षिणी अमेरिका में चिली अर्जेंटीना सीमा पर विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ओजेस डेल सलाडो एंजिल एंडीज पर्वतमाला में स्थित है।
दक्षिणी अमेरिका के वर्षा वन का स्थानीय नाम सेल्वास है। दक्षिण अमेरिका के अमेजन द्रोणी के वनों में वालसा नामक संसार की सबसे हल्की लकड़ी मिलती है। एंडीज पर्वतों के पूर्वी ढलानों के वनों को मोंटाना कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका में पाया जाने वाला केंडोर पक्षी संसार का सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है। रिया न उड़ सकने वाला पक्षी है। ब्रैकेट में अफ्रीका के शुतुरमुर्ग एवं ऑस्ट्रेलिया के एमू की तरह। म्यूमा एवं जगुआर दक्षिणी अमेरिका का शिकारी जानवर है। ये बंदरों तथा पेड़ों पर रहने वाले दूसरे जीवों का शिकार करते हैं। एंडीज पर्वतमाला के ऊंचे भागों में लामा पाया जाता है जो बोझ ढोने के काम आता है। ग्वानको एक प्रकार का जंगली लामा है जो पेंटागोनिया के मरुस्थल में पाया जाता है। फजेंडा ब्राजील रबर के पेड़ का मूल स्थान है। इस महादेश के बोलीविया राज्य की राजधानी लापाज विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई ब्रैकेट में समुद्र तल से तीन हज़ार छः सौ अट्ठावन मीटर पर स्थित राजधानी नगर है। इस महादेश का सबसे बड़ा नगर रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील है। दक्षिणी अमेरिका में गुयाना, ब्राज़ील और पेंटागोनिया के पठार हैं। दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना में विस्तृत घास के मैदान को पंपास कहते हैं। पंपास को अर्जेंटीना का हृदय कहते हैं। पंपास क्षेत्र में पोषक तत्वों से भरपूर अल्फा अल्फा नामक घास उगाई जाती है। दक्षिणी अमेरिका के वनों से रबड़, सिनकोना, चंदन, कार्नोबा आदि वस्तुएं प्राप्त होती हैं। ब्राजील रबड़ के पेड़ का मूल स्थान है। दक्षिणी अमेरिका में अर्जेंटीना सर्वाधिक सूरजमुखी के बीज उत्पादित करता है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। गेहूं की चंद्राकार पेटी भी अर्जेंटीना में स्थित है। दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक कोको उत्पादक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। दक्षिणी अमेरिका का ब्राजील विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादित करने वाला देश है। ब्राजील के कहवा के बागों को फजेंडा कहते हैं।
दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक देश है, विश्व में इसका दूसरा स्थान है। दक्षिणी अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक मैंगनीज उत्पादक देश है, विश्व में इसका तीसरा स्थान है। चिली का चुकीकामाता तांबा खान दक्षिण अमेरिका के एंडीज पर्वत पर तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर है। इसे विश्व की तांबा राजधानी भी कहा जाता है। चुकीकामाता विश्व की तांबा राजधानी। दक्षिण अमेरिका में ब्राजील सर्वाधिक मैंगनीज उत्पादन करता है। ब्राजील की अमापा खान संसार में मैंगनीज की सबसे बड़ी खान है। ईटाबीरा ब्राजील का प्रमुख लौह अयस्क खनन केंद्र है। दक्षिण अमेरिका के सर्वाधिक मक्का उत्पादक देश अर्जेंटीना है। सर्वाधिक कहवा उत्पादक देश ब्राजील है और सर्वाधिक तेल उत्पादक देश वेनेजुएला और कोलंबिया तथा सर्वाधिक तांबा उत्पादक देश चिली है। एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी एकांकागुआ ऊंचाई छह हज़ार नौ सौ साठ मीटर है। एंडीज विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है। यह लगभग सात हज़ार दो सौ किमी लंबी है। एंडीज के उत्तर पश्चिम में आटाकामा मरुस्थल है, ब्रैकेट में दक्षिण अमेरिका के मध्यवर्ती भाग में। उत्तरी चिली में स्थित अरिका विश्व का शुष्कतम स्थान है। अर्जेंटीना के विशाल पशु फार्मों को एक्टांसिया और यहाँ के पशुपालकों को ग्वांको कहते हैं। आटाकामा मरुस्थल में नाइट्रेट के भंडार है, जहाँ वर्षा का न होना वरदान ही सिद्ध हुआ है। विश्व में कहवा का पात्र ब्राजील है और विश्व में कहवा की मंडी साओ पाउलो है। दक्षिण अमेरिका का कहवा निर्यात करने वाला प्रमुख सेंटास पत्तन है। अर्जेंटीना का प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र चैको का मैदान है। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश पेरू है। विश्व का सबसे बड़ा मांस निर्यातक देश अर्जेंटीना है। दक्षिण अमेरिका का वह स्थान जहां जाड़ों में वर्षा होती है मध्य चिली है। दक्षिण अमेरिका का उष्ण मरुस्थल पेंटागोनिया है। ब्राजील का सांटोस बंदरगाह काफ़ी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक नगरीकृत देश उरुग्वे है। बोलीविया दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा मरुस्थल देश है।
सॉरी बोलीविया दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश है, स्थलरुद्ध देश। इक्वाडोर का गैलापेगास द्वीप ओलिवर रिडले टर्टल का प्राकृतिक प्रजनन स्थल है। इक्वाडोर का गैलापेगास द्वीप ओलिवर रिडले टर्टल का प्राकृतिक प्रजनन स्थल है। दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्रों में समुद्री पक्षियों से प्राप्त खाद को गुआनो कहते हैं, जो फास्फोरस का समृद्ध स्रोत होता है।